जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel. इस वीडियो हम लोग जो है Computer के जो आपके क्वेश्चन पूछे गए थे सेकंड और थर्ड मई में, तो वो सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे देखने वाले हैं। देखिए, इससे जो है आपको आइडिया लगेगा कि Computer में किस किस टॉपिक के किस टाइप के क्वेश्चंस बने हैं। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। देखिए, वेरी फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following are the shortcut keys that you can you can use to lock your computer. यानी Computer को लॉक करने के लिए कौन से शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे? तो हम लोग करते हैं विंडोज़ प्लस एल का यूज़ कर लेते हैं Computer को लॉक करने के लिए। तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, वन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Microsoft developed Excel as a blank program. तो माइक्रोसॉफ्ट जो है किस तरह का प्रोग्राम है? तो हमें पता है माइक्रोसॉफ्ट जो होता है एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम होता है, यानी आपका थ्री थ्री जो है ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। When a file is deleted on your computer where does it go. जब हमारा फाइल डिलीट हो जाता है तो वह कहाँ चला जाता है? तो वो हम उसको फिर से जो है कहाँ से उसको प्राप्त कर सकते हैं? तो वो रिसाइकल बिन में चला जाता है, फिर से हम उसको रिसाइकल बिन के थ्रू प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बेसिक क्वेश्चंस पूछे गए हैं। नेक्स्ट है आपका, in Microsoft Excel what is the purpose of the count function, count A function. तो ध्यान दीजिएगा, इसमें जो है काउंट ए फंक्शन का उद्देश्य क्या है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काउंट ए फंक्शन का उद्देश्य क्या है बताइए। तो इसका उद्देश्य है count non empty cell, count non empty cell करना, यानी गैर रिक्त जो है कोशिकाओं की गणना करना जो है ये इसका काम है। The extension of batch file is, तो बेंच फाइल का एक्सटेंशन जो होता है उसको हम लोग डॉट बैट से जो है डिनोट करते हैं। नेक्स्ट है आपका, भारत में विकसित प्रथम सुपर Computer का नाम क्या है? तो देखिए आपको मालूम ही होगा, परम 8000 जो है भारत का पहला सुपर Computer था जो कि डेवलप हुआ था इंडिया में। Which of the following is use to transfer files over the internet, यानी इंटरनेट के थ्रू जो है हम लोग फाइल को ट्रांसफ़र कर पाएँगे, तो इसको क्या कहा जाएगा? तो हम लोग इसको कर सकते हैं एफ एफ टी पी के द्वारा जो है हम लोग फाइल को ट्रांसफ़र कर पाते हैं। यानी आपका यहाँ पे जो है फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जो है, ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ये आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है आपका in M I C R what does the letter C stand for, यानी एम आई सी आर का फुल फॉर्म पूछ लिया है, जिसमें से सी लेटर क्या स्टैंड कर रहा है ये पूछा गया है। तो सी स्टैंड करेगा कोड को, Computer को, कैरेक्टर को या करेंसी को। तो ये जो है आपका सी स्टैंड करता है आपका कैरेक्टर को। ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए थर्ड शिफ्ट वाला क्वेश्चन जो है मई वाला शिफ्ट वाला क्वेश्चन है। What is the purpose of using control plus N in M S Excel, यानी एम एस एक्सेल में जो है कंट्रोल प्लस एन जो शॉर्टकट की यूज़ करते हैं उसका क्या यूज़ है? तो वो यूज़ करता है क्रिएटिंग अ न्यू वर्कबुक, यानी ऑप्शन आपका थर्ड करेक्ट हो जाएगा। What is the file extension for Notepad, तो नोटपैड का जो है फाइल एक्सटेंशन क्या हो सकता है? तो देखिए सिमिलर टाइप के क्वेश्चन बने थे, dot X T X T, यानी आपका जो है यहाँ पे फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विंडो को अधिकतम करने का तात्पर्य क्या है, यानी मैक्सिमाइज करने का। What does the term maximise a window refers to, तो इसका जो है expand, expand it to fit desktop, ये इसका काम है। आपका ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is the software that help in sending the receiving an email, receiving in email. तो देखिए ये पूछ लिया है कौन से सॉफ्टवेयर का जो है यहाँ पे जो है हेल्प से जो है हम लोग भेज सकते हैं या फिर रिसीव कर सकते हैं ईमेल को, तो वो आपका एम एस आउटलुक के थ्रू जो है पॉसिबल हो पाता है, यानी थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। What are control shift and alternate collectively known as, यानी कंट्रोल शिफ्ट और अल्टरनेट को क्या कहा जाता है? फंक्शंस की है, न्यूमरिक, न्यूमरिक की है, नेविगेशन की है या मॉडिफायर की है? तो ये क्या है, मॉडिफायर की है। ये सारी चीज़ें जो है मॉडिफायर की है। नेक्स्ट है चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किए गए पहले मैकेनिकल Computer का नाम क्या था? तो चार्ल्स बेबेज में सबसे पहले जो मॉडिफाई किया था, आ, जो है आपका मैकेनिकल Computer डिजाइन जो किया था उसका नाम था एनालाइट, एनालिटिकल इंजन। तो आपका टू ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। What term is used for temporary memory of volatile memory, तो आपका टेम्परेरी मेमोरी या फिर वोलेटाइल मेमोरी किसे कहते हैं? तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था, ये आपका रैम को कहते हैं। किसको कहते हैं? रैम को कहा जाता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी को कहा जाता है। ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा।
Which of the following is not characterize as a search engine, किसको सर्च इंजन के रूप में कैरेक्टराइज नहीं किया जाता है? तो देखिए गूगल सर्च इंजन है, बिंग भी सर्च इंजन है, फेसबुक जो है आपका सर्च इंजन नहीं आता। तो ये पूछा है नहीं है कौन सा, तो ऑप्शन थर्ड आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों Computer से जो है आपके यहाँ पे सेवन सेवन क्वेश्चन पूछे गए थे। टू मई के पेपर में भी सेवन क्वेश्चन पूछा गया था और जो है थर्ड मई के पेपर में भी जो है आपका सेवन ही क्वेश्चन पूछा गया था। और यहाँ पे क्वेश्चन लेवल देख लिए हैं आप लोग, समझ गए हैं कि कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। बहुत ही बेसिक लेवल के Computer के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो ये था दोस्तों Computer का जो है Computer, Computer का complete analysis. I hope so को वीडियो आपको जो है पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.